Hello my dear students, welcome back to Magnet Brains. I am your teacher Shilpi Tiwari और आज शुरू करेंगे general knowledge का न्यू टॉपिक जिसका नाम है bees, seeds and plants. So children, क्या पढ़ने वाले हैं हम? bees के बारे में, seeds के बारे में या फिर plants के बारे में? So children, let me tell you one thing कि आज हम इन तीनों के बारे में पढ़ेंगे। यस, कैसे पढ़ेंगे? इस तरह से पढ़ेंगे कि we will learn that how these three things are interrelated with each other. कैसे ये तीनों एक दूसरे के साथ में जुड़े हुए हैं, कैसे चिल्ड्रन एक सीड प्लांट का रूप लेता है और कैसे इनमें bees का रोल होता है, किस तरह से bees एक सीड से प्लांट बनाने में हेल्प करती हैं। यस चिल्ड्रन, सोच के आपको हैरानी हो रही होगी कि bees माने कि मधुमक्खी ये किस तरह से एक प्लांट को बनाने में हेल्प करते होंगे। सो चिल्ड्रन, इनका बहुत बड़ा हाथ होता है। आगे इस चैप्टर में आप ये सारी चीज़ें समझेंगे कि how these butterflies bees are helpful in making a beautiful plant. Alright, so we will learn about these three things, जिसमें हम bees के बारे में, seeds के बारे में और plants के बारे में तो पढ़ेंगे। ओके, जैसे हम जानेंगे कि how a plant takes up the shape, किस तरह से प्लांट एक सीड से इतना अच्छा पौधा बन जाता है। Okay, so let's start the chapter and understand. So children, you can see so many plants are there, है ना? कितने सुंदर सुंदर फ्लावर्स हैं, कितने सुंदर सुंदर पौधे हैं। लेकिन आपको पता है कि ये एग्जैक्टली इसी तरह से नहीं थे। चिल्ड्रन, ये इतने बड़े प्लांट हुए हैं छोटे से सीड के कारण। ओके, ये तो पता ही होगा कि बीज के बाद ही क्या बनता है, एक पौधा बनता है। सो चिल्ड्रन, ये सारे plants कभी ना कभी अपनी लाइफ में क्या होंगे, इस तरह से छोटे से seeds होंगे और उसके बाद ये बने plants. और इस तरह से हम इतने beautiful beautiful flowers, fruits and vegetables को देख पाते हैं। Okay, so many kinds of plants start as seeds. So जैसे I have already told you कि बहुत सारे plants चिल्ड्रन कैसे बनते हैं, seeds के कारण बनते हैं, बीज के कारण बनते हैं। A seed sprouts and grows into a plant. क्या होता है कि जब आप बीज को मिट्टी के नीचे दबाते हो, राइट, मिट्टी के नीचे इसको हम गाड़ते हैं ना, और चिल्ड्रन क्या होता है, इस पे आप पानी दे रहे हो, बढ़िया सी सनलाइट इसको मिल रही है सन से, तो चिल्ड्रन ये धीरे धीरे सीड मिट्टी के ऊपर क्या बन जाता है, एक प्लांट बन जाता है। ओके, एक छोटा सा प्लांट बनता है एंड यहाँ पे चिल्ड्रन जो बीज था वो स्प्राउट होके उसके रूट्स निकल आते हैं। ओके, तो सोचो आप कितना बड़ा, कितनी बड़ी बात है ये। It is actually a miracle कि एक सीड है और एक सीड से एक प्लांट बनता है and then over the period of time कोई कोई प्लांट इतने बड़े बड़े ट्रीज का रूप भी ले लेते हैं, है कि नहीं? सो A plant reacts to sunlight. It uses sunlight to make food. This is called photosynthesis. यहाँ पर आपको ध्यान देना है क्योंकि एक बहुत नया टर्म निकल कर आया है जिसका नाम है फोटोसिंथेसिस। ओके, सो चिल्ड्रन, यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि बहुत सारे plants पहले plants नहीं रहते, सीड रहते हैं, बीज रहते हैं। फिर बीज को मिट्टी के नीचे गाड़ दिया जाता है। फिर चिल्ड्रन पानी और सनलाइट की जब सप्लाई होती है तो धीरे-धीरे बीज फूट के क्या बन जाता है, एक प्लांट बन जाता है। ओके, देन प्लांट जो होता है चिल्ड्रन वो सनलाइट को यूज़ करके अपने लिए खाना बनाता है और खाना के कारण क्या होता है, उसकी अच्छी अच्छी पत्तियां निकलती हैं और बड़ा होता है वो और उसकी ब्रांचेज निकलती हैं और धीरे धीरे वो एक बिग प्लांट बन जाता है। ओके, सो चिल्ड्रन ये जो प्रोसेस होता है making of food using the sunlight, इसको हम कहते हैं फोटोसिंथेसिस। ठीक है, तो एक तरह से आप मान सकते हैं कि plants का जो फूड बनाने का प्रोसेस होता है उसका नाम होता है photosynthesis. Okay, when the plant uses the sunlight to make food is called photosynthesis. Clear है? आगे जाके आपको ये फोटोसिंथेसिस कई बार आपको साइंस के टॉपिक्स में मिलेगा, आप बहुत कुछ पढ़ने वाले हो, लेकिन अभी के लिए आपको सिर्फ ये जानना है कि ये प्रोसेस होता क्या है। सो, बहुत सिंपल सी बात है कि जब प्लांट आ गया ऊपर तो प्लांट ने सनलाइट को यूज़ करके और अपने लिए बहुत सारा खाना बनाया और धीरे-धीरे प्लांट क्या होता गया, बड़ा होता गया। So this whole process is known as photosynthesis. Okay, then what comes next? Many plants grow flowers. So children, जैसे कि हम अपने गार्डन्स में देखते हैं ना कि बहुत सारे plants फ्लावर्स हो जब निकालते हैं, बहुत सारे फ्लावर्स निकलते हैं। सो चिल्ड्रन, ये जो plants हैं जब वे ग्रो हो रहे होते हैं तो क्या करते हैं, ये फ्लावर्स का रूप लेते हैं, है ना। सुंदर सुंदर रोज प्लांट हो गया, सनफ्लावर हो गया, लिली हो गया, जैस्मिन हो गया। So this is the actually a special feature of a plant कि धीरे धीरे plants हमको क्या देते हैं, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल फ्लावर्स देते हैं। Flowers come in different sizes, shapes and colors. So you must have seen the flowers, है ना? कितने सारे फ्लावर्स आपने देखे होंगे, रोज देखा होगा, हिबिस्कस देखा होगा, लिली देखा होगा, आपने जैस्मिन देखा होगा, सनफ्लावर देखा होगा। तो आपने एक चीज़ नोटिस करी कि हर फ्लावर का शेप, साइज और कलर डिफरेंट है, कोई भी एक जैसा नहीं है, है ना। कितने सारे फ्लावर्स हैं चिल्ड्रन पूरे वर्ल्ड में और सारे फ्लावर्स एक दूसरे से अलग-अलग हैं, डिफरेंट हैं शेप्स में, साइजेस में और कलर्स में। These differences attract animals that pollinate the flowers, okay? और चिल्ड्रन, यही जो डिफरेंस है फ्लावर्स में क्या करता है, अट्रैक्ट करता है एनिमल्स को that pollinate the flowers.
क्या करने के लिए? पॉलिनेशन के लिए। ओके, यही जो डिफरेंट डिफरेंट शेप साइजेस हैं फ्लावर्स के, ये एनिमल्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, जिसके कारण क्या पॉसिबल है? पॉलिनेशन पॉसिबल है। पॉलिनेशन क्या होता है? जब फ्लावर्स के पॉलन ग्रेन्स आप जगह जगह जैसे बिखर जाते हैं तो क्या होता है, धीरे धीरे वो प्लांट का रूप लेते हैं। Okay, these animals like some colours but not others, क्योंकि ये एनिमल्स को सिर्फ कुछ ही कलर्स पसंद होते हैं, इसलिए क्या करते हैं ये एनिमल्स उसी अपने लाइकिंग वाले कलर की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं and then they help in the process of pollination. Okay, so have you understood कि बहुत सारे फ्लावर्स हैं दुनिया में और बहुत सारे फ्लावर्स क्या हैं, अलग-अलग हैं शेप्स में, साइजेस में, कलर्स में, और उसके कारण क्या हो रहा है, एनिमल्स अट्रैक्ट होते हैं और हेल्प करते हैं किस प्रोसेस में, पॉलिनेशन के प्रोसेस में। Many colorful flowers grow in India's Valley of Flowers. So children, यहाँ पे आपको जानना है कि बहुत सारे कलरफुल फ्लावर्स कहाँ उगते हैं। They grow in India's Valley of Flowers. Okay, यहाँ पर आपको हर एक प्रकार का आपको फ्लावर दिखने को मिलेगा, variety of flowers. You can see the flowers. Yes, you can see the flowers. You can hear bees buzzing around the flowers. और आप क्या सुनोगे? आप सुनोगे मधुमक्खियों का बज। हाँ? सुना है आपने कहीं मधुमक्खियां जब गार्डन एरिया में घूमती रहती हैं और फ्लावर्स पे बैठने की कोशिश कर रही होती हैं तो कैसा एक बजिंग वाला साउंड निकालती हैं, भन भन करके। ओके, सो आप अगर इंडियाज वैली ऑफ फ्लावर्स में जाओगे तो वहाँ पर आपको क्या मिलता है, you can hear bees buzzing around the flowers. आपको समझ में आएगा कि कैसे जो मधुमक्खियाँ हैं फ्लावर्स की तरफ घूम रही हैं और बज बज का साउंड निकाल रही हैं। You can hear butterflies fluttering around the flowers. और bees के साथ साथ आपको बटरफ्लाइज फ्लटर करते हुए भी मिलेंगी फ्लावर्स के चारों तरफ। ओके, फ्लटरिंग मतलब अपने पंख को फड़फड़ाना, इसको हम कहते हैं फ्लटरिंग। और बजिंग का मतलब होता है when you take out the noise, when you take out the sound. कौन निकालता है? Bees. So bees take out the sound which is known as buzz. All right, तो इंडियाज वैली ऑफ फ्लावर्स में आपको बहुत सारे फ्लावर्स देखने को मिलेंगे। उसके बाद आपको मधुमक्खियाँ मिलेंगी जो बज का साउंड करती हुई आपको दिखाई देंगी, और आपको मिलेंगे बटरफ्लाई जो फ्लटर करते हुए आपको मिलेंगे। Okay, so you can see this beautiful flowers. बहुत सुंदर होते हैं फ्लावर्स और बहुत प्रकार के होते हैं flowers. Now we will learn about the parts of the plant. ठीक है, अब चिल्ड्रन हम लोग जानेंगे कि हर एक पार्ट जो प्लांट का होता है इट इज़ यूजफुल और कुछ ना कुछ करने में क्या करता है, मदद करता है। हर एक पार्ट जो होता है प्लांट का, it has one और the other functions that we are going to learn in this slide. इससे पहले का इट इज़ क्लियर कि क्या होता है, सीड होता है, सीड क्या होता है, फूटता है, उससे बनता है एक प्लांट, फिर प्लांट सनलाइट को यूज करके अपने लिए बनाता है खाना, जिस प्रोसेस को हम कहते हैं फोटोसिंथेसिस। उसके बाद चिल्ड्रन बहुत सारे फ्लावर्स हैं पूरी दुनिया में, हर फ्लावर शेप साइज कलर्स में है अलग-अलग। क्योंकि ये अलग-अलग शेप साइज कलर्स के हैं इसलिए they attract animals and then animals help in the process of pollination. Okay, now the next thing is about the plant parts. So the heading you can see यहाँ पे लिखा हुआ है plant parts. And which plant is this? This is a sunflower plant. Okay, आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, कौन सा प्लांट है ये आपके सामने? सनफ्लावर प्लांट है। All right, now roots take in water and nutrients used to make food. So children, can you see the roots here? आपको यहाँ पे रूट्स दिख रहे हैं। ये जो रूट्स हैं चिल्ड्रन, ये क्या करते हैं, ये वाटर को खींचते हैं और न्यूट्रिएंट्स को खींचते हैं। न्यूट्रिएंट्स मतलब खाद हो गया। ओके, खाद क्या होता है, खाद आपका आ, गाय होती है, काऊ होते हैं, काऊ डंग से भी बनता है खाद, मैन्योर जिसको कहते हैं, और या तो फिर चिल्ड्रन खाद आपकी मैन मेड भी होती है। सो चिल्ड्रन ये खाद को जो एक प्लांट को ग्रो करने में मदद करता है, एक प्रकार का खाना ही कह सकते हो आप प्लांट का, इसको कहते हैं न्यूट्रिएंट्स। सो ये जो आप देख रहे हो रूट्स जो है, क्या करते हैं ये रूट्स, ये रूट्स चिल्ड्रन वाटर और न्यूट्रिएंट्स को खींचते हैं, जिसके कारण क्या बनता है, प्लांट का खाना बनता है। Okay, roots take in water and nutrients used to make food. So children, ये बहुत इंपॉर्टेंट काम है जो कौन कर रहा है प्लांट का, रूट्स कर रहे हैं। रूट्स ना सारा पानी सकअप कर रहे हैं, न्यूट्रिएंट्स खींच रहे हैं, जिसकी मदद से प्लांट का क्या बनेगा, खाना बनेगा। Plants will make the food. Now उसके बाद चिल्ड्रन आप देख सकते हो ये जो स्ट्रेट सी इरेक्ट चीज गई है, इसको हम कहते हैं स्टेम। क्या कहते हैं? स्टेम। स्टेम क्या करता है? A stem holds up a plant. और जो ये स्टेम है चिल्ड्रन, वो प्लांट को क्या करता है? होल्ड करके रखता है। सपोज अगर ये एक पेन है, इसको मैंने होल्ड करके रखा है, है ना, तो स्टेम क्या करता है चिल्ड्रन, इस पौधे को होल्ड करके रखता है। It gives support to the plant. Then what comes children, then you can see these leaves have come. A leaf takes in sunlight to make food. और जो ये लीफ होती है चिल्ड्रन पौधे की, वो क्या करती है, ये सनलाइट को लेती है, जिससे क्या बनेगा, खाना बनेगा। सो लीफ का बहुत इंपॉर्टेंट काम है एंड इसलिए इसको हम कहते हैं kitchen of the plant. Okay, क्योंकि लीफ जो है वो क्या ले रही है, वो सनलाइट को एब्जॉर्ब कर रही है, खींच रही है, जिसके कारण क्या बनेगा, प्लांट का फूड बनेगा।
Then children you can see क्या निकले हैं, फ्लावर निकले हैं। A flower helps make new plants. और चिल्ड्रन ये फ्लावर क्या करेगा, और नए नए पौधे को बनाने में मदद करेगा। ये आप देख रहे हो, ये सब कितने सारे यहाँ पे पॉलन ग्रेन्स हैं ना, ये सारे चिल्ड्रन ये जो बटरफ्लाई देख रहे हो, बटरफ्लाई इसके ऊपर आएगी नेक्टर को सक करने के लिए, और चिल्ड्रन बहुत सारे पॉलन ग्रेन्स को भी क्या कर लेती है, साथ में ले लेती है, और फिर जगह जगह जाके वो क्या करती है, स्प्रेड आउट कर देती है। And then new plants come up. Okay, so this is the whole process. You can see how the nature is, nature is so beautiful, so wonderful. कितने सारे देखो मैजिकल मैजिकल थिंग्स होते हैं जो आप सोच भी नहीं सकते। इसमें कोई भी आपको ह्यूमंस दिख रहा है who is involved here? No one. They are doing these all things alone. And how? Because they have different different parts, और हर पार्ट का क्या है, कोई ना कोई फंक्शन है। रूट्स है उसका अपना अलग काम है, वो पानी खींच रहा है, न्यूट्रिएंट्स खींच रहा है ताकि खाना बन सके। उसके बाद स्टेम है, स्टेम के अपने अलग काम है कि भाई वो पौधे को सीधा खड़ा करने में मदद कर रहा है। फिर पत्तियां, पत्तियां क्या कर रही हैं, जो सन है, सन से सनलाइट एब्जॉर्ब कर रही हैं, जिसके कारण क्या बनेगा, फूड बनेगा। उसके बाद चिल्ड्रन क्या हुआ, फ्लावर निकला। फ्लावर में क्या होते हैं, बहुत सारे पॉलन ग्रेन्स होते हैं, और चिल्ड्रन फ्लावर की मदद से ही और नए नए प्लांट निकलेंगे नेचर में। Okay, A plant has different parts. A flower is one of those parts. Here are some other parts too. So we have learnt about these parts. कौन-कौन से parts we have learnt? Roots, stem, leaves and of course flowers. Okay, so clear हो गया आपको ये चीज़। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि the process of making food by the plant is known as, क्या बताया था मैंने? फोटोसिंथेसिस। ठीक है, This is the process when a plant makes the food. इस प्रोसेस को चिल्ड्रन क्या कहते हैं? फोटोसिंथेसिस कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, आगे जाके आपको बहुत कुछ पढ़ना है इसके बारे में। ठीक है, सो अब तक के लिए तो आपको सिर्फ नाम जानना है और नाम है photosynthesis. Now children, many kinds of bees visit flowers. Yes, bees हो गए, बटरफ्लाइज हो गए, वो क्या करते हैं, फ्लावर्स को पास आते हैं, बिकॉज फ्लावर्स के कलर्स, शेप्स उनको क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, आओ मेरे पास, आओ मेरे पास। तो आप ये देख रहे हो, ये bees है, ये bees क्या कर रही है, फ्लावर के पास आई है, बटरफ्लाई ऑलरेडी उसके पास बैठी हुई है, है ना। सो कैसे ये डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के जो फ्लावर्स होते हैं ना, ये इनको अट्रैक्ट करते हैं, आओ मेरे पास। ओके, तो bees हो गए, बटरफ्लाइज हो गए, they get attracted and then they come and visit flowers. They get nectar from flowers. अब ऐसे ही नहीं आ जाते मस्त बैठने के लिए, वो फ्लावर्स के पास आते हैं क्योंकि फ्लावर्स में उससे उनको मिलता है नेक्टर। क्या मिलता है चिल्ड्रन? नेक्टर, जो वो क्या करते हैं, सक करते हैं, जो भी होता है बहुत sweet syrup. Okay, so they come for the nectar.
They use the nectar to make honey. और bees जो होती है चिल्ड्रन, bees वो नेक्टर को क्या करती है, यूज करके क्या बनाती है, हनी बनाती है। जो आप इतने आराम से खाते हो हनी, वो कहाँ से बनता है? वो बनता है मधुमक्खियों के कारण। और मधुमक्खियाँ कहाँ से बनाती हैं? नेक्टर को सक करती हैं और वो नेक्टर को यूज करती हैं क्या बनाने में? हनी बनाने में। Okay, butterflies like nectar too. Butterflies को भी नेक्टर पसंद है। So I have already told you कि बटरफ्लाइज bees दोनों ही आते हैं फ्लावर्स को विजिट करने for the nectar. These animals pick up pollen. और फिर क्या होता है, क्योंकि बैठ रही हैं तो क्या पिक कर लेती हैं, पॉलन पिक कर लेती हैं, है ना। You can see this pollen, तो बैठती हैं और साथ में पॉलन को भी पिक कर लेती हैं, उठा लेती हैं। They spread the pollen to other plants. और चिल्ड्रन वो यही वाले पॉलन्स को और भी plants में जब जब बैठती हैं तो स्प्रेड आउट कर देती हैं, क्योंकि पॉलन्स उनकी बॉडी में ही है। They have picked it up, now they are going to the other plants also and then they have spread out to the different different plants. The pollen is needed to make seeds. और चिल्ड्रन यही पॉलन क्या करता है, seeds बनाने में हेल्प करता है। और अगर एक बार सीड बन गया तो एक प्लांट का वो फॉर्म ले लेगा। तो इस तरह से children you can see how the plants are growing, so many things are helpful, है ना। एक तरफ आप देख सकते हो कि मधुमक्खियां, बटरफ्लाई भी हेल्प कर रही हैं प्लांट को जन्म देने में। एक तरफ आप देख सकते हो बीज ऑलरेडी स्प्राउट होता है और प्लांट को एक ग्रो करने में हेल्प करता है। तो that is why in the starting of the chapter हमने देखा था, क्या लिखा था, bees, butterflies, bees, seeds and plants. और ये तीनों चीज़ें देखो क्या हैं, एक दूसरे से कहीं ना कहीं से कनेक्टेड हैं, क्योंकि अल्टीमेटली कौन सा पर्पस सॉल्व हो रहा है, एक प्लांट का ग्रो होना सॉल्व हो रहा है। Okay, so clear till here that when bees and butterflies come and visit flowers and when they suck nectar, तो साथ में they pick what, pollen also. और फिर पॉलन को वो दूसरे दूसरे plants में क्या कर देती हैं, फैला देती हैं, और जिसकी मदद से क्या बन जाता है, एक बीज बनता है। plants अपने लिए एक बीज तैयार करता है और फिर वो बहुत सारे plants बनाता है। Okay, so this is the entire process of what, pollination. Now sometimes only one kind of animal can spread a plant's pollen. कभी-कभी क्या होता है, समटाइम्स मतलब कभी-कभी क्या होता है, only one kind of animal, एक प्रकार का ही एनिमल क्या स्प्रेड करता है, प्लांट का पॉलन स्प्रेड करता है। ठीक है, कभी-कभी ऐसा होता है कि सिर्फ एक ही एनिमल उस पौधे का पॉलन को क्या कर रहा है, फैला रहा है, स्प्रेड कर रहा है। For example, only one kind of buzzing bee can open a brinjal flower. क्या लिखा है, सो सी चिल्ड्रन, यहाँ पे एक बहुत अच्छी बात लिखी है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर हमको आपको एग्जाम्पल दें कि कैसे कोई एक ही एनिमल प्लांट के पॉलन को स्प्रेड आउट कर रहा है, वो है चिल्ड्रन के बजिंग बी, जो हमने बी मधुमक्खी के बारे में जाना, बजिंग बी चिल्ड्रन एक ब्रिंजल के फ्लावर को रूप दे सकता है, क्योंकि बजिंग बी क्या करता है, सक करता है नेक्टर फ्लावर में से और फिर उसको स्प्रेड आउट कर देता है।
Once open, the other animals can reach the brinjal's pollen. Okay, और चिल्ड्रन क्या होता है, जब वो फूल खुल जाता है, जब बी ब्रिंजल के फ्लावर के ऊपर आता है और जब वो फूल खुल जाता है, क्योंकि बजिंग बी के कारण ही क्या हो रहा है, ब्रिंजल इज विच वेजिटेबल, बैंगन। सो जब बैंगन का फूल बजिंग बी के बैठने से खुलता है तो what is happening, other animals also reach to the brinjal's pollen. और उस कारण से बाकी एनिमल्स को ही मौका मिल जाता है, अरे फूल खुल गया, चलो चल के बैठते हैं। ओके, सो चिल्ड्रन ये जो बी है ये क्या कर रही है, ये ही अकेले अपने दम पर ब्रिंजल के फ्लावर को ओपन कर रही है। और एक बार जब बैंगन का फूल खुल गया, so other animals are also coming and visiting the flowers and then the pollination is taking place. So children यहाँ पे वही बताया गया है कि कभी-कभी सिर्फ एक ही एनिमल क्या करता है, plants के पॉलन को स्प्रेड करता है। ओके, जिसका एग्जाम्पल हमने किसका पढ़ा, बजिंग बी का पढ़ा, जो ब्रिंजल के फ्लावर को खुद क्या कर देती है, ओपन अप कर देती है। ओके, सो कितनी सारी नई नई चीज़ें हैं चिल्ड्रन, और ये देखो दिस इज ऑल नेचर, कोई ह्यूमन इसमें इन्वॉल्व नहीं है, कोई मशीन इसमें इन्वॉल्व नहीं है, ये सब खुद ही हो रहा है, खुद ही नेचर कर रहा है। We need plants, we make clothes from some plants. So children हमें plants चाहिए, ये बात आप मानते हो। क्यों चाहिए? क्योंकि हमें फ्रूट्स मिल रहे हैं, वेजिटेबल्स मिल रहे हैं, और भी हमें बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, जैसे वुड मिल रहा है जिससे हम घर बनाते हैं, फर्नीचर बनाते हैं, क्लोथ्स बनाते हैं। You know even the clothes which we wear, like cotton clothes which we wear, cotton we get from the plant. So सोचो अगर प्लांट ना हो तो हमें ये सारी चीज़ें नहीं मिलेंगी। तो वही यहाँ पे लिखा है कि वी नीड plants, plants तो हमें चाहिए भैया, ठीक है। We make clothes from some plants, क्योंकि पहली चीज़ तो हम उससे क्या बना रहे हैं, अपने लिए क्लोथ्स बना रहे हैं। Then cotton comes from plants, क्यों? क्योंकि कॉटन जो है वो कहाँ से आता है, कॉटन प्लांट से ही आता है, इसलिए हमें क्लोथ्स के लिए क्या चाहिए, plants चाहिए। We build houses from some plants, और जैसे I have already told you कि हम घर बनाते हैं plants को यूज़ करके, plants की लकड़ियों को यूज़ करके। तो अगर सोचो लकड़ियाँ नहीं हो तो ना हमें टेबल मिलेगी, ना चेयर मिलेगी, ना बेड मिलेगा, एंड देन विंडोज, डोर्स, कुछ नहीं मिलेगा। So we will not be able to make the house. Because we have plants we can build the houses. We use wood from trees to build houses. तो जो लकड़ियाँ होती हैं, पेड़ से जो हम लकड़ियाँ निकालते हैं, उसकी मदद से हम क्या करते हैं, घर बनाते हैं। So plants are very very useful because बहुत सारी चीज़ें हैं जो प्लांट से ही हमें मिलती हैं। Plants provide us so many things. We get food from some plants. और क्या मिलता है, खाना, वो तो पता ही है, फ्रूट्स हो गया, वेजिटेबल्स हो गया, ये सब हमें कहाँ से मिल रहा है, प्लांट से मिल रहा है। इसके बिना हमें फूड नहीं मिलेगा। सो, कोई भी चीज़ हो, अगर आप पिज़्ज़ा भी खा रहे हो तो उस पर भी जो चीज़ें डली हैं और जिससे आपका बेस बना है, वो भी हमें कहाँ से मिलता है? अल्टीमेटली वो कोई प्लांट से ही निकल के बनता है। Okay, so we get food from some plants like बहुत सारे plants हैं, जैसे आपका टमेटो प्लांट हो गया, आपका पोटैटो का प्लांट है, कैबेज, कॉलीफ्लावर, ये सब क्या है? ये सब हमें कहीं ना कहीं वेजिटेबल्स दे रहे हैं। फ्रूट्स का कौन कौन सा हो गया? एप्पल हो गया, बनाना हो गया, पपाया हो गया, ग्रेप्स हो गया। We can eat their stems, roots, fruits, leaves and flowers. और सबसे बड़ी बात यह है चिल्ड्रन कि हम प्लांट के रूट्स को, स्टेम को, लीव्स को, फ्लावर्स को और उनके साथ जो फ्रूट होता है उस तक को भी खा सकते हैं। तो हम plants की सारी चीज़ों को खा सकते हैं। All the parts of the plants are edible. Okay, ये बात अलग है कि कोई कोई प्लांट का हम स्टेम ही खाते हैं, कोई कोई plants के हम रूट्स ही खाते हैं, कोई कोई plants के हम लीव्स ही खाते हैं, जैसे स्पिनच हो गया, कोई कोई plants के हम फ्लावर खाते हैं, जैसे कॉलीफ्लावर हो गया, कोई कोई plants के हम फ्रूट खाते हैं, जैसे टमेटो हो गया। सो चिल्ड्रन, हर प्लांट तो नहीं कि आप सब चीज़ें उसकी खा सको, लेकिन कोई कोई plants की चिल्ड्रन ये सारे पार्ट्स क्या होते हैं, एडिबल होते हैं, खाने लायक होते हैं। And that is why it is written we can eat their stems, roots, fruits, leaves and flowers, right? So plants are very very useful. So this was the chapter children जिसका नाम था Bees, Seeds and Plants, and we learned in the chapter how these three things are related to each other. कैसे children एक seed plant को grow करता है, कैसे एक उसको बहुत अच्छा सा shape देके इतना beautiful plant बनाता है जिस पे आते हैं सुंदर सुंदर flowers, right? और children ये flowers के ऊपर जब bees आके visit करते हैं या butterflies आके visit करते हैं, so वो pick कर लेते हैं pollen और फिर पूरी दुनिया में spread out कर देते हैं, जिसके कारण और भी plants grow करते हैं, है ना? तो कितनी बड़ी बात है और कितना सुंदर ये नेचर है हमारा। सो ये था हमारा chapter. I hope you have enjoyed this chapter with me. अब एक, एक इन्फॉर्मेशन कि अगर आपको Magnet Brains के वीडियोस देखने होते हैं, जाना है गूगल क्रोम पे, लिखना है W W W dot magnet brains dot com. उसके बाद ये साइट खुलेगी जिस पे लिखा रहेगा India's number one hundred percent free online education platform. नीचे दिए रहेंगी classes. Now for example you are studying in class 2, click class 2, आपको यहाँ पे सारे टीचर्स विद देयर सब्जेक्ट्स दिखेंगे। Now for example you study GK, तो आपको जीके में वॉच नाउ क्लिक करना है। उसके बाद आपके सारे चैप्टर रिलेटेड वीडियोस जीके के यहाँ मिल जाएंगे। नाउ कोई स्पेसिफिक वीडियो अगर आपको वॉच करना है, play the button and the video will start. So ये था हमारा टॉपिक। नेक्स्ट वाले वीडियो में हम इसी चैप्टर से क्या करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे। तब तक के लिए Magnet Brains के साथ जुड़े रहना और Magnet Brains को फॉलो सब्सक्राइब करना ना भूलना, क्योंकि Magnet Brains देता है kindergarten to grade twelfth free videos and free education. Thank you.